कुछ टाइम पहले हमने एक वीडियो बनाया था, वहाँ पर हमने ये डिस्कस किया था कि अक्टूबर के महीने में कोविड के बाद से सबसे ज्यादा एफआईएस की बिकवाली हुई है। यानी कोविड क्रैश में जितने शेयर्स बेचे गए थे बाय एफआईएस, उसके बाद अक्टूबर में एफआईएस ने सबसे ज्यादा शेयर्स बेचे हैं। यानी अक्टूबर महीने में सेकेंड हाईएस्ट सेलिंग हुआ था बाय एफआईएस। लेकिन अभी वो डेटा ऑफिशियली चेंज हो चुका है और अभी अगर आप देखेंगे तो अक्टूबर के महीने में यानी अब तक एफआईएस ने अराउंड 80,217 करोड़ वर्थ ऑफ शेयर्स को एफआईएस ने हमारे मार्केट में बेच दिया है। और 2022 के पहले हाफ ऑफ द ईयर में भी एक बहुत बड़ा सेलिंग हुआ था और ये सेलिंग उससे भी बड़ा है। और कोविड के टाइम में जो सेलिंग हुआ था वो था अराउंड 65,816 करोड़ का। और अक्टूबर महीने में यानी इस महीने में जो एफआईएस ने शेयर्स बेचा है वो ऑफिशियली अभी लास्ट 4.5 इयर्स में हाईएस्ट सेलिंग बन चुका है। एंड ऑफकोर्स इसके रीजंस हमने पहले के वीडियो में भी डिस्कस किया था। चाइनीज स्टॉक्स में जो रैली हुआ था, मिडल ईस्ट में जो टेंशन चल रहा है और हमारे जो डोमेस्टिक इक्विटीज है या हमारे जो मार्केट है वो रिलेटिवली थोड़ा कॉस्टली है in terms of valuations. And of course अभी ये जो एफआईएस का इतना बहुत बड़ा सेलिंग हो रहा है, इसका एक और नया रीजन अभी मार्केट में डिस्कस किया जा रहा है, उस रीजन को भी डिस्कस करेंगे। और उसके अलावा अभी आने वाले Monday से जो वीक शुरू होगा, जो हफ्ता शुरू होगा, वो मार्केट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यह आने वाला हफ्ता मार्केट के लिए इतना क्रिटिकल क्यों है उसको समझाने के लिए मुझे आपको निफ्टी का चार्ट दिखाना पड़ेगा। और चार्ट के ऊपर अभी ये जो क्रिटिकल ट्रिगर है वो क्या है उसको हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो स्टॉक ब्रोकर्स होते हैं जैसे कि एचडीएफसी सिक्योरिटीज है, जेएम फाइनेंस है, आनंद राठी है, वो सब दिवाली के लिए recommendations देते हैं। और इन सारे ब्रोकर्स ने दिवाली के लिए क्या recommendations दिए हैं उसका हमने एक समरी बनाया है और उस समरी को हमने लर्निंग कम्युनिटी में पोस्ट कर दिया है। आप जाके उस समरी को चेक कर सकते हो और ये जान सकते हो कि कौन से ब्रोकर ने किस स्टॉक के बारे में बात किया है और कौन से ब्रोकर ने किस स्टॉक में कितना अपसाइड दिया हुआ है। और लर्निंग कम्युनिटी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में मिल जाएगा। तो अभी ये जो डिस्कशन हो रहा है वो डिस्कशन जीडीपी और कॉर्पोरेट अर्निंग्स को लेके हो रहा है। तो इन दोनों के बीच में लिंक क्या है और इन दोनों के ऊपर अभी डिस्कशन क्यों चल रहा है उसको जानने से पहले सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये जीडीपी होता क्या है। तो जीडीपी जो होता है वो किसी भी स्पेसिफिक देश में एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किए जाते हैं उसका टोटल वैल्यू होता है। यानी जो भी रिलायंस प्रोडक्शन करता है, जो भी बजाज ऑटो प्रोडक्शन करता है, जो भी डीमार्ट में सामान बिकते हैं, जो आईटी कंपनी सर्विसेज देते हैं, यानी जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किए जाते हैं उसका टोटल वैल्यू हमारा जीडीपी इंडिकेट करता है। और जीडीपी जो होता है वो किसी भी देश के इकोनॉमिक हेल्थ का एक की इंडिकेटर होता है। और जीडीपी जो है वो एक तरीके से उस देश में जो कंपनीज काम करते हैं उनका आउटपुट भी एक तरीके से वो मेजर करता है। यानी अगर जीडीपी अच्छा है तो उसका मतलब ये भी हुआ कि उस देश में जो कंपनीज काम करते हैं उनका आउटपुट भी हेल्दी है, क्योंकि अगर उस देश में जो काम करने वाले कंपनीज है अगर उन्हें अच्छा प्रॉफिट होगा, उनका प्रोडक्शन अच्छा बढ़ेगा, तो उस देश का भी जीडीपी बढ़ेगा। एंड ऑन द कॉन्ट्ररी अगर कंपनीज को अगर नुकसान हो रहा है, कंपनीज के सेल्स और प्रॉफिट में ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो ये इंडिकेट करता है कि वहाँ पर सामानों की बिकवाली कम हो रही है, जिसकी वजह से जीडीपी भी कम आना चाहिए। लेकिन अभी यहाँ पर एक यूनिक सिचुएशन है, क्योंकि अभी आरबीआई के फोरकास्ट के अकॉर्डिंग हमारा जो जीडीपी है वो 7.2% ग्रो होना चाहिए फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2025।
लेकिन अभी इतना हाई जीडीपी फोरकास्ट होने के बाद भी ये जो ग्रोथ है वो इंडियन कॉर्पोरेट्स में नहीं दिख रहा है, क्योंकि अभी अगर आप देखेंगे तो इंडिया इंक का जो प्रॉफिट है वो Q1 में 3% श्रिंक हुआ है और ये भी बोला जाता है कि ये कोविड 19 के पैंडेमिक के बाद से वर्स्ट क्वार्टर है। लेकिन अभी सिचुएशन ये है कि जीडीपी डेटा तो अच्छा है, लेकिन क्वार्टरली रिजल्ट जो है, जो बड़े-बड़े कंपनीज के क्वार्टरली रिजल्ट्स है, वहां पर ये कंपनीज ग्रोथ नहीं दिखा पा रहे हैं। क्योंकि रिसेंटली अगर आप देखेंगे तो बजाज ऑटो का क्वार्टरली रिजल्ट्स आया था जिससे मार्केट खुश नहीं था और ये कंपनी के स्टॉक प्राइस में भी रिफ्लेक्ट हुआ, क्योंकि लास्ट फाइव डेज में स्टॉक का जो प्राइस है वो मोर देन 16% नीचे चला जाता है। और उसके बाद रिलायंस इंडस्ट्रीज एक और मेजर कंपनी है और इसके रिजल्ट्स भी वीक बोले जाते हैं और सितंबर 27 से लेकर अब तक रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर में भी मोर देन 10% का गिरावट हुआ है। और उसके बाद अगर आप एक और मेजर कंपनी का एग्जांपल देखेंगे तो डीमार्ट एक एग्जांपल हो सकता है और इस कंपनी के भी जो Q2 results के ग्रोथ है उसने मार्केट को डिसअपॉइंट किया था और इस कंपनी के भी शेयर में लास्ट एक महीने में मोर देन 25% का गिरावट हो चुका है। और डीमार्ट के रिलेटेड मैंने रिसेंटली Twitter पे भी एक पोस्ट लिखा था और अभी हमारे Twitter हैंडल को उतना ज्यादा लोग फॉलो नहीं करते, इसकी वजह से मैंने इस इंफॉर्मेशन को टेलीग्राम और Whatsapp channel पे भी पोस्ट किया हुआ था। और उस आर्टिकल में हमने ये डिस्कस किया था कि क्यों डीमार्ट का जो ग्रोथ है वो इंपैक्ट हो रहा है और वो कौन से चैलेंजेस है और वो कौन से रीजंस है जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स को अभी ये लग रहा है कि डीमार्ट का जो एक्सट्रीम हाई वैल्यूएशन है उसको कंपनी अपने ग्रोथ के साथ क्यों सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। एंड फॉर your reference मैंने हमारे Twitter, व्हाट्सएप और Telegram चैनल्स के लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अगर आप चाहे तो हमें आप वहां पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी तक जो हमने रीजंस डिस्कस किए हैं they are also one of the factors which are influencing the FIIs selling in the Indian market. और उसके अलावा एक और फैक्टर है जो इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ही ज्यादा हार्ट ब्रेकिंग था और उस फैक्टर को भी डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अभी आप ये जो रिसर्च देख रहे हैं, ऐसे रिसर्च बनाने के लिए हमारी टीम बहुत मेहनत करती है। उसके बदले अगर आप हमें एक सिंपल thank you बोलना चाहते हैं तो वीडियो के ऊपर जो लाइक बटन है इसे प्रेस करके आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में एक सिंपल thank you लिख के भी आप हमें एनकरेज कर सकते हैं। और आने वाले वीडियोस आपसे मिस ना हो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियोस के अपडेट इमीडिएटली पाने के लिए आप बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर सकते हो। लेकिन हाँ, कंपनीज के जो अर्निंग्स है उनमें ग्रोथ होने का एक होप ये जरूर था कि अभी रिसेंटली जो यूएस फेड ने इंटरेस्ट रेट को कट किया था उसको फॉलो करके इंडिया का जो आरबीआई है वो भी इंटरेस्ट रेट कट करेगा, ऐसा बड़े इन्वेस्टर्स एंटिसिपेट कर रहे थे, क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट कट होगा तो इकोनॉमी में स्पेंडिंग ज्यादा होगा, अगर स्पेंडिंग ज्यादा होगा तो कॉर्पोरेट्स के जो अर्निंग्स है वहां पर ग्रोथ ज्यादा होना चाहिए। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि एक रिसेंट स्टेटमेंट में हमारे जो आरबीआई के गवर्नर है मिस्टर शक्तिकांत दास, उन्होंने ये बताया है कि अभी रेट कट करना जो होगा वो प्रीमेच्योर होगा और वो इस स्टेज पे रिस्की हो सकता है, ऐसा उन्होंने स्टेटमेंट दिया है, जिसकी वजह से अभी ये जो इन्वेस्टर्स होप लेके बैठे थे कि इंटरेस्ट रेट कट होगा उसकी वजह से ग्रोथ आएगा, कंपनीज के प्रॉफिट्स बढ़ेंगे, प्रॉफिट्स बढ़ने से Stock Market जो है उसके ऊपर पॉजिटिवली एक्ट करेगा, वो जो होप है अभी के लिए यानी टेम्पररीली वो शैटर हो चुका है। तो अभी इसके बाद एक ऑटोमेटिक सा सवाल ये आएगा कि अगर अभी आरबीआई को ये लगता है कि इंटरेस्ट रेट कट करना अभी के लिए प्री मेच्योर है और रिस्की है, तो आरबीआई इंटरेस्ट रेट कब कट कर सकता है? तो अभी आरबीआई जो है वो इन्फ्लेशन को यानी महंगाई को वॉच कर रहा है और वो ये वेट कर रहा है कि महंगाई अराउंड फोर परसेंट के आसपास सेटल हो जाए, जिसके बाद से वो इंटरेस्ट रेट कट को कंसिडरेशन में ले सकते हैं। और अभी अगर आप हमारा रीसेंट इन्फ्लेशन डेटा देखेंगे तो सितंबर महीने में हमारा जो इन्फ्लेशन था या महंगाई था वो 5.49% था और आप देख सकते हैं जुलाई अगस्त में ये कम हुआ था, लेकिन सडनली ये सितंबर में फिर से बढ़ गया। और अभी इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से आरबीआई ने अभी ये जो कदम लिया है या आरबीआई ने जो ये बोला है कि वो इन्फ्लेशन को वॉच करेंगे और बाद में इंटरेस्ट रेट कट करना है या नहीं करना है उसको कंसिडरेशन में लेंगे। I think that is very much necessary, क्योंकि ऐसे टाइम पे अगर इंटरेस्ट रेट को कट किया जाएगा तो महंगाई जो है या इन्फ्लेशन जो है वो बहुत ही ज्यादा बढ़ने का चांसेस है। और इसलिए उन्होंने बोला है कि अभी के टाइम में इंटरेस्ट रेट कट करना जो है वो रिस्की है। और उसके बाद अगर आप हमारा फूड इन्फ्लेशन देखेंगे, यानी जो खाने पीने की जो चीजें हैं उनमें अगर आप महंगाई देखेंगे तो वो अराउंड 9.24% है। यानी अभी जितना रिटर्न फिक्स डिपॉजिट में नहीं मिलता है या कई सारे लोगों को अपने जॉब में भी इतना एनुअल हाइक नहीं मिलता है, उससे भी ज्यादा आज के टाइम में खाने पीने का जो सामान है उनका इन्फ्लेशन या महंगाई बढ़ रहा है। और ऐसे टाइम पे आप इमेजिन करके देखिए, अगर आरबीआई इंटरेस्ट रेट कट करता है, स्पेंडिंग ज्यादा होता है, सप्लाई के बदले डिमांड अगर ज्यादा होता है, तो यू कैन इमेजिन महंगाई और कितना ऊपर जा सकता है या इन्फ्लेशन और कितना बढ़ सकता है। तो इसलिए आज के टाइम में हमें भी महंगाई वॉच करना होगा, आरबीआई भी महंगाई वॉच कर रहा है। और जब ये महंगाई अराउंड फोर परसेंट के आसपास सेटल हो जाएगा, जो सितंबर महीने में 5.49% है, तब आरबीआई जो है वो इंटरेस्ट रेट कट करना है या नहीं करना है उसको कंसिडरेशन में ले सकता है। But from a stock market point of view ये जो है ये इन्वेस्टर्स को एक झटका है, क्योंकि इन्वेस्टर्स जो एंटिसिपेट कर रहे थे कि इंटरेस्ट रेट कट होगा उसके बाद stock market उसके ऊपर पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड करेगा, वो अभी बैक स्टेज पे आ गया है and it could be a setback for the investors. और आज के टाइम में अगर आप देखेंगे तो जो रिटेल इन्वेस्टर्स का सेंटिमेंट है वो भी थोड़ा सा हर्ट होता नजर आ रहा है। और ये आपने रिसेंट आईपीओ में भी देखा होगा, बहुत सारे जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी में बढ़ चढ़ के इन्वेस्टमेंट किया। लिस्ट होने के बाद बढ़ चढ़ के ऐसे खरीदारी हुआ कि जैसे मानो कल ये शेयर्स मिलेंगे ही नहीं, लेकिन आज के टाइम में देखिए स्टॉक कहां से कहां पहुंच गया है। और वैसे ही बजाज हाउसिंग फाइनेंस में भी ऐसा ही हुआ था and you know what is happening in Bajaj Finance also right now. लेकिन हाँ, अभी जो रिसेंटली ह्यूंडई आईपीओ में हुआ that was very very surprising, क्योंकि इस बार रिटेल इन्वेस्टर्स जो है वो आईपीओ के हाइप में नहीं फंसे और रिटेल इन्वेस्टर्स ने इस आईपीओ को ऐसे इग्नोर कर दिया जैसे मान लो कि ये कोई घिसा पिटा बॉलीवुड पिक्चर का रीमेक हो। और इससे हमें यह भी समझ आता है कि आज के टाइम में जो रिटेल इन्वेस्टर्स है वो भी होशियार हो चुके हैं और रिटेल इन्वेस्टर्स भी वैल्यू की तरफ जा रहे हैं, वो भी देख रहे हैं कि कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स में ग्रोथ कितना हो रहा है और उसके बेसिस पे भी वो भी ये डिसाइड कर रहे हैं कि कहां पर वो अपना पैसा लगाएंगे, क्योंकि वो बोलते हैं ना, जो दूध का जला है वो छाछ को भी फूक फूक के पीते हैं। और इसलिए अभी ओला और बजाज ने जो जलाया है उसकी वजह से ह्यूंडई को रिटेल इन्वेस्टर्स ने फूक मार मार के पूरी तरीके से साइड में कर दिया। यानी सिंपल वर्ड्स में अभी रिटेल इन्वेस्टर्स को भी यह समझ आ गया है कि अगर अर्निंग्स नहीं है तो मूवमेंट भी नहीं होगा। तो अभी इसके बाद हमारा जो मार्केट है उसको टेक्निकल लेवल्स पे थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी अगर आप टेक्निकल्स की बात करें तो निफ्टी अभी एक बहुत ही क्रिटिकल लेवल पे है और ये अभी आप निफ्टी का जो चार्ट देख रहे हैं इसको हमने कुछ टाइम पहले जो वीडियो बनाया था वहां पर भी हमने डिस्कस किया था।
और उस टाइम निफ्टी ने अपना सपोर्ट ब्रेक नहीं किया था, ये सपोर्ट के ऊपर ही था। और यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या है, तो यहाँ पर देखिए दो इंक्लाइंड लाइन है, जो रेड कलर का लाइन है वो इसका रेजिस्टेंस है और उसको हम रेजिस्टेंस इसीलिए बुला रहे हैं क्योंकि ये इस लाइन को टच करके इससे ऊपर नहीं जा रहा है बल्कि यहाँ से रिवर्स होकर नीचे आ रहा है। और उसके बाद ये जो ग्रीन कलर का लाइन है ये इसका सपोर्ट है और हम इसको सपोर्ट इसीलिए बुला रहे हैं कि जब भी प्राइस गिर रहा है, जब भी निफ्टी गिर रहा है, जब भी मार्केट गिर रहा है, तो वो इस लेवल को टच करके इससे नीचे नहीं जा रहा है बल्कि यहाँ से बाउंस करके ऊपर जा रहा है। और इस चार्ट में ये जो दोनों वेजेस है ये एक्सपैंड हो रहे हैं, यानी यहाँ पर रेजिस्टेंस भी ऊपर ऊपर शिफ्ट होता जा रहा है और सपोर्ट भी पहले के कंपैरिजन में ऊपर शिफ्ट हो रहा है। तो निफ्टी जो है वो इसी दो जोन के बीच में ही ऊपर नीचे ऊपर नीचे ट्रेड कर रहा था। लेकिन अभी कल के मार्केट में क्या होता है, निफ्टी जो है वो इस सपोर्ट को तोड़ के नीचे आ जाता है और जब भी सपोर्ट टूटता है तो उसके बाद क्या होता है, जो अभी ये ग्रीन लाइन सपोर्ट का काम कर रहा है अभी ये रेजिस्टेंस का काम करेगा, यानी निफ्टी यहाँ से अगर ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो ये जो ग्रीन कलर का लाइन है अभी ये इसका रेजिस्टेंस बन जाएगा। और इसीलिए Monday से जो मार्केट शुरू होगा वो हफ्ता निफ्टी के लिए बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल होगा। और ये क्रिटिकल इसीलिए बोला जाता है क्योंकि कल का जो मार्केट है वो नीचे खुला था, लेकिन बाद में यानी मार्केट क्लोज होते होते मार्केट में रिकवरी भी हो गया था। और इसीलिए स्टार्टिंग फ्रॉम Monday जो नेक्स्ट हफ्ता है वो निफ्टी के लिए इसीलिए क्रिटिकल है क्योंकि वहां पर इन्वेस्टर्स क्लोजली ये मॉनिटर करेंगे कि निफ्टी जो है वो ये जो strong recovery by end of the day दिखाया था उसको वो Monday को भी जारी रखता है या नहीं रखता है, और ये जो सपोर्ट लाइन के नीचे जो ये क्लोज हुआ है क्या ये फिर से सपोर्ट लाइन के ऊपर आ सकता है या नहीं आ सकता है, वो इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर निफ्टी फिर से रिकवर हो जाता है और ये जो ग्रीन लाइन है इसके ऊपर चला जाता है तब तो टेक्निकल लेवल पे थोड़ा बहुत रिलीफ मिल सकता है मार्केट को। लेकिन अगर निफ्टी ये जो ग्रीन कलर का लाइन है इससे नीचे ही क्लोज होता है और इससे नीचे ही ट्रेड करने लगता है तब टेक्निकल्स के अकॉर्डिंग ये अगले सपोर्ट की तरफ नीचे जा सकता है। तो इसलिए जो नेक्स्ट हफ्ते का जो मार्केट है starting from Monday that is very important and critical for the investors, which I am pretty sure they will be watching very closely. तो अभी अगर आप फंडामेंटल लेवल पे डिस्कस करेंगे तो मार्केट को इन्फ्लुएंस करने वाले फैक्टर्स क्या होंगे। ऑफकोर्स अभी क्वार्टरली रिजल्ट्स का सीजन चल रहा है, तो अभी जो नेक्स्ट हफ्ते जो निफ्टी फिफ्टी के कंपनीज का रिजल्ट्स आएगा उन कंपनीज का रिजल्ट्स अगर मान लीजिए बहुत अच्छा होगा, उसकी वजह से अगर वो ऊपर जाएंगे तो वो मार्केट को भी थोड़ा ऊपर लेके जा सकते हैं। लेकिन अगर वो डीमार्ट, रिलायंस, बजाज ऑटो की तरह एक्सपेक्टेशंस मीट नहीं करते हैं तो वो गिरने के चांसेस रखते हैं। अगर वो गिरते हैं तो वो निफ्टी को भी साथ में नीचे ड्रैग कर सकते हैं। तो अभी जो अपकमिंग कंपनीज के क्वार्टरली रिजल्ट्स है, if I come across them तो मैं उसको इमीडिएटली टेलीग्राम और Whatsapp channel पे पोस्ट कर दूंगा, जहां से आप उन रिजल्ट्स को रेफर कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अगले हफ्ते जो मार्केट के सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है उसको मैं वीडियो और पोस्ट दोनों में लर्निंग कम्युनिटी में रेगुलरली पोस्ट कर दूंगा। तो अगर आप चाहे तो लर्निंग कम्युनिटी में ये जो मार्केट का ब्रॉडर ट्रेंड है उसको वहां से ट्रैक कर सकते हैं। और अभी तक अगर आपने लर्निंग कम्युनिटी ज्वाइन नहीं किया है तो आप एक महीने के लिए ज्वाइन करके देख सकते हैं और वहां पर जो हम टेक्निकल्स के क्लासेस कंडक्ट करते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस के जो एक्टिविटीज करते हैं, उससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और वो आपके स्टॉक मार्केट जर्नी में भी बहुत काम आ सकता है। और लर्निंग कम्युनिटी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में मिल जाएगा। सो आई होप आज का वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you so much for watching. I will see you in the next video.